Hello friends, welcome to the channel. आज के लेक्चर में मैं आपको सिखाऊंगा noun और उसके पार्ट्स के बारे में बताऊंगा। पिछले लेक्चर में मैंने आपको पार्ट्स ऑफ स्पीच के बारे में बेसिक इंट्रोडक्शन दिया था कि आठों पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या होते हैं, एक बेसिक सा एग्जांपल बताया था। आज मैं डीपली वन बाय वन बताने की कोशिश करूंगा। तो मेरे चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो ज़रूर से सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं ताकि हर हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपने लास्ट वीडियो हमने नहीं देखी है तो उसका लिंक आई बटन पर और डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। चलिए अपनी वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो ये देखिए, मैंने noun की यहाँ पे जो है डेफिनेशन लिखी हुई है। सबसे पहले समझते हैं, आपने हिंदी में भी पढ़ा होगा अच्छे से संज्ञा क्या होती है। किसी भी व्यक्ति, स्थान या वस्तु के नाम को हम संज्ञा कहते हैं। अब ऐसे ही हम इंग्लिश में पढ़ते हैं noun, name of a person, place और थिंग। ठीक उसी के हमने इंग्लिश ट्रांसलेशन कर दिया है। नेम ऑफ अ पर्सन यानी किस नाम किसका, या तो किसी व्यक्ति का या फिर किसी जगह का या फिर किसी वस्तु का, सिंपल संज्ञा कहलाती है। अब इसके थोड़ा सा एक बार टाइप्स पढ़ लेते हैं, noun कितने टाइप के होते हैं। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। देखिए हिंदी में अपने पढ़े होंगे, बट मैं यहाँ पे इंग्लिश में अगर बात करूँ तो इंग्लिश में होता है हमारा, एक होता है proper noun, राइट, एक होता है हमारा proper noun, और फिर यहाँ पे लिख देता हूँ एक होता है हमारा common noun, और एक होता है हमारा collective noun. तो जैसा कि आप सभी देख सकते हैं स्क्रीन पे मैंने तीन तरह के noun लिखे हुए हैं, proper noun, common noun, collective noun. दो और noun होते हैं, material noun और abstract noun, बट उन दोनों को आपको याद करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, सिर्फ यही तीन आपको पढ़ने हैं अच्छे से ताकि आपके इंग्लिश अच्छे से ग्रामर क्लियर हो पाए। मैं एग्जाम्पल से बताता हूँ। अब proper noun क्या होता है, जैसे कि नेम ही बता रहा है प्रॉपर, किसी का भी नाम हो सकता है वो। सिंपल जो है डेफिनेशन कह रहा है किसी का भी नाम हो सकता है। जैसे कि अगर मैं एग्जाम्पल लिखूँ तो मैं अपना अगर नाम लिखूँ अरुण, ये मेरा नाम है, ये proper noun है। और अगर एग्जांपल लिखूँ, किसी जगह का नाम लिखूँ तो मैंने लिख दिया दिल्ली, ठीक है, मैं दिल्ली में रहता हूँ तो दिल्ली एक वस्तु का, सॉरी एक प्लेस का नाम है, जगह का नाम है, यह proper noun है। अब collective noun, sorry common noun क्या होता है, इसमें थोड़ा अंतर हम समझते हैं। common noun जो कोई कॉमन बात कर रहा हो, जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया बॉय मतलब लड़का। अब बॉय में अरुण भी लड़का है, मतलब मैं और कोई भी हो सकते हैं बहुत सारे, तो ये एक कॉमन है कि कॉमन बॉय, ठीक है। लेकिन अगर प्रॉपर की बात करें तो उसमें से किसी का नाम, ये कॉमन हो गया बॉय। और अगर मैं एग्जांपल करूँ यहाँ पे तो दिल्ली तो proper noun था, बट दिल्ली क्या है, एक शहर यानी कि एक प्लेस, तो जो प्लेस है वो हमारा common noun हो गया। जगह, अब जगह बहुत सारी हो सकती है, ठीक है, और ये भी बहुत सारे हो सकते हैं। तो इस तरह से हम इसका डिफरेंस समझ गए हैं। अगली और बात करते हैं collective noun, जो कोई कलेक्शन में चीज़ें बताती हो, कुछ ग्रुप में बात करती हो। जैसे कि अगर हम बात करें टीम, भाई टीम में बहुत सारे लोग होते हैं, तो ये ग्रुप है एक से ज़्यादा लोगों का, तो ये collective noun है। और अगर मैं एग्जांपल लूँ, यहाँ पे मैंने लिख दिया आर्मी, आर्मी भी बहुत एक से ज़्यादा लोग होते हैं, ग्रुप है, तो इसलिए collective noun हो गए। तो बेसिकली noun आज हमने पढ़ा name of a person, place और थिंग, और उसके तीन टाइप्स पढ़े। proper noun, कोई देखिए मैं यहाँ लिख देता हूँ proper noun, common noun और collective noun. ये तीन तरह के हमने noun पढ़े, दो और होते हैं बट वो आपके पढ़ने की जरूरत नहीं है, इन्हें आप ध्यान से देख लीजिएगा। दो एग्जाम्पल दिए हैं, बाकी आप अच्छे से समझ गए होंगे। Proper noun, common noun, collective noun. अब इसके बाद अब आप क्या पढ़ेंगे, अब मैं आपको बताऊंगा सिंगुलर, प्लूरल और काउंटेबल और अनकाउंटेबल क्या होता है। वो noun के टाइप्स नहीं है, बट वो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको समझ आने चाहिए, राइट। तो आप चलते हैं अगले पॉइंट पे। तो अब देखिए अगले पॉइंट पे आ गए हम। हम अब हम एक और तरह की बात करेंगे, काउंटेबल अनकाउंटेबल noun कौन से होते हैं और सिंगुलर और प्लूरल noun कौन से होती है। उसके टाइप नहीं है, बट एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको हमको पता होने चाहिए। ये देखिए काउंटेबल और अनकाउंटेबल noun. काउंटेबल का मतलब ये है ऐस, ऐसे noun, ऐसी संख्या जिनकी हम गिनती कर सकें, जिसकी हम गिनती कर सकें। तो फॉर एन एग्जाम्पल क्या है, स्टार्स। अगर मैं एग्जाम्पल इसका लिखता हूँ स्टार, सितारे जो होते हैं आसमान में, उसकी हम गिनती कर सकते हैं। कितने होंगे टोटल ये हम नहीं बता सकते, बट उसके एक दो ऐसे करके हम उसकी गिनती कर सकते हैं, इसलिए ये काउंटेबल noun है। और अगर एग्जाम्पल दूँ इसका मैं, तो वो हो सकता है रुपीज़। ये देखिए मैंने यहाँ पे लिखा, हमें टोटल पर नहीं पता कितने रुपए हैं, बट रुपीज़ की गिनती की जा सकती है, तो वो काउंटेबल होते हैं। अनकाउंटेबल noun कौन से होते हैं जिनकी हम गिनती नहीं कर सकते, जैसे कि टाइम। टाइम की हम कभी गिनती नहीं कर सकते समय की। और जैसे कि बात करें हम नॉलेज, ज्ञान, नॉलेज की भी हम कभी गिन जो है गिनती नहीं कर सकते, राइट। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया है, एग्जाम्पल से आप आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब एक बार और बात कर लेते हैं सिंगुलर और प्लूरल noun की। अब ये किस तरह के noun होते हैं, जो noun केवल एक की बात करे वो सिंगुलर होता है, और जो एक से ज़्यादा की बात करे वो प्लूरल होता है। फॉर एन एग्जाम्पल आपको मैं एग्जाम्पल करके दिखाता हूँ। देखिए अभी हमने बताया सिंगुलर और प्लूरल noun एक या फिर प्लूरल एक से ज़्यादा। अगर मैं यहाँ पे एग्जाम्पल लिखूँ जैसे मैंने यहाँ पे एग्जांपल लिखा शर्ट, अगर कमीज़ की बात हो रही है, इसका मतलब ये शर्ट है, ये एक कमीज़ की बात हो रही है तो सिंगुलर noun है। अब एक से ज़्यादा शर्ट की बात हो रही है तो हम यहाँ पे शर्ट्स लिख सकते हैं। ये देखिए शर्ट्स, एस लग गया, चाहे तो हम टू भी लगा सकते हैं, टू पर शर्ट नहीं आएगा, टू के साथ शर्ट्स आएगा। जब बहुत सारे होते हैं तो लास्ट में एस लग जाता है, पर हर जगह एस नहीं लगता, लेकिन बहुत वर्ड्स में एस लगता है। तो आपको मैं सिर्फ एक डिफरेंस बता रहा हूँ, इस तरह से होता है। और एग्जाम्पल लेके देख लेते हैं। देखिए अगर एक और एग्जाम्पल ले मैंने लिया, मैंने यही उठा लिया जो है, जो मैंने पिछले बताया था बॉय। अगर एक लड़का की बात हो रही है, एक बॉय की बात हो रही है तो हम बॉय लिखेंगे। अगर बहुत एक से ज़्यादा बॉय की बात हो रही है तो हम फिर बॉयज़ लिखेंगे। अब आप अंदर समझ गए होंगे सिंगुलर क्या बात करता है। जब किसी चीज़ में हम एक की बात कर रहे हैं और एक से ज़्यादा की बात कर रहे हैं तो प्लूरल noun कहलाता है। और काउंटेबल और अनकाउंटेबल noun को भी आपका डिफरेंस अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो आज के लेक्चर में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करें। कोई चीज़ समझ नहीं आई थी तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं, मैं अच्छे से आप, आपको रिप्लाई करके समझा दूंगा। और अगर इस वीडियो को ज़्यादा लोग तक शेयर ज़रूर कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। वीडियो के लिए थैंक यू सो मच। तब तक के लिए good bye and take care.